जिला कॉंग्रेस के अध्यक्ष लेक राम साहू ने ग्राम सिलोटी में कुरूद विधानसवर शेत्र के विधायक और स्वास्त मंत्री अजय चंद्राकर के सामने कुरूद से चुनावद लड़ने और जीतने का एलान कर दिया है दरसल मौकर ग्राम सिलोटी में नविन महा विध्याले के उद्गाटन का था इस अवसर पर पंचायत मंत्री अजय चंद्राकर पहुँचे हुए थे सभाचर रही थी इसी दौरान जब लेख राम साहू को माइक दिया गया तो उन्होंने संबोधन के दौरान सिलोटी में अपने सर पंच कारिया लएके दौरान किये गए कारियों को बताया पहली के सिलोटी में बहुत अंतर है पहली के सिलोटी जब कुरूद में जान अगर कोई अधिकारी ला सजा देख रहा है तो ला सिलोटी भेजे कावर वो समय रोड नहीं रहे वह समय भी हमन लड़के लोड बना रहे हैं अगर कोई अधिकारी यहां आना निशा है आहां तेक मंदरी जी आपला बात बताओ आदमी लड़की देखे रहा है सगसो दर्मन है लेकि रोड नहीं के की मांगे तक नहीं यह इस सिर्थ हमारी आदिस लेकिन आज संपूर्ण सुइधा संपूर्ण सुइधा सिलोटीम हो गए आप सब के महनस से हो है आप सब के प्रयाश से हो है एक अलिये में धन्यमाद देना चाहा थो सम्मानी सात्य हो पुछ बात और रहे गे हायर सेकेंडरी भवन होना चाहिए लईका होना चाहिए नहीं होना चाहिए हाथ हुटाग बता होना चाहिए प्राद्मिक स्वास्त केंद्र होना चाहिए यह दोनों चीज नहीं है मांत्री मंत्री जी लए अउगत करा थमया कहा वर हम दोनों लग चुनाओ लड़ना है आने वाले समय में दोनों लग चुनाओ लड़ना है और कोई लग कोई जीत क्या ना है अब पिछले समय आप मुला मोके दे रहे हो यह समय मंत्री लग दे रहे हो तो मैं जैसे चुनाजीत क्या हूँ, प्रिच्छी तोर पहिया के जतना भी मांगे, वह ना मैं फूरा करूँ. दूसरा बद, हमार कालेज खुल गे लेकिन, हमार मंतरी जीला बता थो, यह रोड में गे निये, और मंतरी जीला कहा थो, शाल पी वार मोर घर में जा बे.